हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे हैं। आज मैं लेके हूँ बहुत ही useful kitchen tips, जिसे हम यूज़ करके अपने घर और किचन का काम बहुत ही आसान कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो बहुत ही यूज़फुल लगेगा। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी यूज़फुल लगता है, वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। साथ ही अपने दोस्तों और फैमिली के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं आज का फर्स्ट टिप। हमारे घर के अंदर इस तरीके से बेकार ढक्कन पड़े रहते हैं, जिनके डिब्बे या तो गुम हो जाते हैं या फिर टूट जाते हैं। तो इस ढक्कन को भी हम बेकार समझकर बाहर फेंक देते हैं। बट आज हम एक ऐसी टिप्स लेके आई हैं जो हमारे ढक्कन बहुत ही काम आएंगे। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, हमें कोई भी एक ढक्कन ले लेना है, बड़ा या छोटा, और उसके ऊपर लगाएंगे हम डबल टेप। तो हमें डबल टेप इसके ऊपर चिपका लेना है। वीडियो को देखते रहिएगा, बहुत ही काम आने वाला टिप्स है। तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पर इसको डबल टेप को चिपका लेते हैं और उसके बाद हम लेंगे पेपर रोल। यहाँ पर जो पेपर रोल ख़त्म हो जाती है तो जो पीछे से इस प्रकार का होल बचता है तो उसका हम यूज़ करेंगे। तो हम इसको इस तरीके से डबल टेप के ऊपर लगा देते हैं। और अब हम बताते हैं कि हम इसको यूज़ किस प्रकार से करेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारे घर के अंदर चूड़ियाँ पड़ी रहती हैं, तो उन चूड़ियों को हम इस होल के अंदर लगा देंगे और लगाने के बाद हम इसको ड्रेसिंग के अंदर या फिर अलमीरा के अंदर कहीं पर भी रख सकते हैं। और इस होल के अंदर बहुत सारी, यानी एक दर्जन से भी ज़्यादा चूड़ियाँ इसके अंदर हम लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही एक अच्छा आइडिया है, आप इसको एक बार ट्राई करके ज़रूर यूज़ कीजिएगा, क्योंकि अलमीरा या फिर ड्रेसिंग के अंदर रखने से इस प्रकार से इसके अंदर धूल मिट्टी भी नहीं जाएगी, साथ ही हमारी चूड़ियाँ भी एक ही साथ एडजस्ट हो जाएगी। तो हमें इस तरीके से देखिए यहाँ पर फ्रेंड्स, हम इसके अंदर और भी बहुत सारी चूड़ियाँ रख सकते हैं। तो आप भी इस तरीके से बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपके बहुत ही काम आएगा। साथ ही चूड़ियाँ बहुत ही अच्छे से ऑर्गेनाइज हो जाएगी। तो यहाँ पर छोटे बड़े ढक्कन कोई भी हम यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट टिप में फ्रेंड्स हम देखेंगे कि बच्चे जब भी काम करते हैं, यानी ड्राइंग या फिर होमवर्क करते हैं, तो इस प्रकार से कलर, शॉर्पनर, इरेजर या फिर पेंसिल होते हैं, चौक होते हैं, वो इधर उधर बिखेर देते हैं, जिससे इकट्ठा करने में हमें भी बहुत ज़्यादा परेशानी होती है और बच्चे को भी कलर गुम हो जाने के बाद एक बार में मिलता भी नहीं है। तो हम क्या करेंगे इसको रखने के लिए, यहाँ पर फ्रेंड्स हमने लिया है मिठाई का डब्बा जो तीन बॉक्स का आता है। तो इस मिठाई के डिब्बे के अंदर हम रखेंगे कलर्स को। तो हम इस प्रकार के मिठाई के डब्बे को हम यूज़ में ले सकते हैं और इससे बच्चों का जो छोटा मोटा सामान होता है आप इसकी जगह छोटे मोटे खिलौने भी रख सकते हैं, जैसे कैंडल जॉय के अंदर आते हैं, और इरेजर, शॉर्पनर, चौक या फिर पेंसिल कलर भी रख सकते हैं। इससे बच्चों को बहुत ही आसानी से मिल भी जाएँगे और साथ में जहाँ भी ये होमवर्क या फिर कलर ड्राइंग पेंटिंग करते हैं वहाँ पर हम बच्चे को ये बॉक्स दे देंगे खोल के, जिससे वह बहुत ही आसानी से अपना होमवर्क या फिर ड्राइंग पेंटिंग कर सकता है। और उसके बाद हम इस बॉक्स को बंद करके कहीं रख देंगे, जिससे हमें भी बहुत ही आसानी रहेगी। साथ में बच्चे के भी कलर, पेंसिल, इरेजर और शॉर्पनर इधर उधर गिरेंगे नहीं और उसको भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा, एक ही साथ एक ही जगह मिल जाएगा। आई होप कि ये टिप भी आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो आप इस टिप का ज़रूर यूज़ कीजिए। यहाँ पर फ्रेंड्स, हम जब भी हमारे घर के अंदर पोछा लगाते हैं तो फिनाइल या फिर सर्फ तो हम डेली डालते हैं, बट हफ्ते में हमें एक बार इसमें नमक डालकर पोछा लगाना चाहिए। इससे हमारे घर के अंदर शुद्धिकरण आता है और फिनाइल और इस सर्फ से हमें डेली का डेली पोछा लगाना चाहिए। इससे क्या होता है, इसमें कीड़े मकोड़े या फिर जितने भी हमारे पर्स पर कीटाणु होते हैं वो सब ख़त्म हो जाते हैं। पोछा लगाने से पहले हमें इसको इस तरीके से पानी को मिक्स कर लेना है और उसके बाद हम हमारे घर पे पोछा लगाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप भी। नेक्स्ट टिप में फ्रेंड्स, हम हमारे घर के अंदर सुबह या फिर शाम को दूध डेली लाते हैं, पर उस दूध के अंदर मिलावट काफ़ी होने लगी है आजकल। तो हम इस मिलावट को पता करेंगे कि हमारे घर के अंदर जो दूध आता है उसमें मिलावट है या नहीं है। तो हम क्या करेंगे, मिलावट को चेक करने के लिए हम बहुत सारे ऐसे आइटम होते हैं जिससे हम बहुत ही आसानी से पता लगा सकते हैं। तो आज उन्हीं में से मैं आपके सामने एक आइडिया लेकर आई हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, चेक कर लेते हैं हमारे घर के अंदर दूध कैसा आ रहा है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने दो कटोरी ली है। एक कटोरी में मिलावटी वाला दूध है और दूसरी कटोरी में मैंने सामने दुहा के लाई हूँ दूध को, तो वो वाला दूध है। तो हम अब चेक करते हैं। तो उसके लिए हम लेंगे बेलन, जो हमारे घर के अंदर बहुत ही आसानी से मिल जाता है। तो हमें फ्रेंड्स बेलन को इस तरीके से रखना है। अब हम सबसे पहले जो मिलावटी का दूध है वो उस पर बेलन पे डालते हैं। जैसे ही हम दूध को डालेंगे तो वो नीचे गिर जाता है और इस तरीके से पानी जैसा लगने लग जाता है। और दूसरा जो मैंने अभी अपनी आंखों के सामने दुहा के लाई हूँ, तो उस दूध को हम इस तरीके से रखेंगे तो दूध बेलन के ऊपर इस तरीके से चिपक जाएगा, यानी दूध के अंदर अंतर दिख रहा है, जो जिसमें मिलावट थी वो एकदम बह गया और दूसरा बेलन के चिपक गया। तो आप इस तरीके से ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट फ्रेंड्स, मैं एक रेसिपी लेके आई हूँ मिर्ची की। तो आज हम बनाएंगे मिर्ची एकदम हलवाई जैसी टेस्टी, बहुत ही अच्छी सी मिर्ची बनाएंगे जिसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो उसके लिए मैंने इस मिर्ची को लिया है, अच्छे से वॉश कर लिया है और अब हम इस मिर्ची को एक टोकरी के अंदर कैंची से कट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हमें इस तरीके से इसको कट करना है।
और यहाँ पर मैंने एक एक करके सारी मिर्ची को कट कर लिया है। और अब हम निकालेंगे इस मिर्ची के बीज। तो इस तरीके से छलने से छन लेने से बीज है जो मिर्ची के नीचे आ जाएँगे और मिर्ची ऊपर रह जाएगी। तो अब हम लेंगे फ्रेंड्स एक कढ़ाई और कढ़ाई के अंदर हम डालेंगे सरसों का तेल। तेल हमें थोड़ा ज़्यादा मात्रा में डालना है क्योंकि मिर्ची बना रही है और मिर्ची खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। आप इस तरीके से एक बार ट्राई ज़रूर करके देखना। तेल गर्म हो जाने पर फ्रेंड्स हम डालते हैं आधी चम्मच कलौंजी और आधी चम्मच जीरा डाल देते हैं और साथ ही में हम डालते हैं एक चम्मच सौंफ और चुटकी भर हींग डालेंगे। साथ ही में आधी चम्मच हम इसमें डालेंगे हल्दी। तो इन सभी मसालों को डालकर हम डालेंगे इसमें जो कटिंग की थी हरी मिर्च। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम हरी मिर्च को डाल देते हैं और डालने के बाद हम इन हरी मिर्च को अच्छे से भून लेंगे। हमें मिर्ची को भूनते वक्त गैस का फ्लेम मीडियम रखना है और इसको चार से पाँच मिनट तक इसी तरीके से भुनेंगे और उसके बाद हम डालेंगे इसके अंदर सूखे मसाले। सूखे मसाले में हम डालते हैं सबसे पहले एक चम्मच नमक, यानी स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डालेंगे। एक चम्मच लाल मिर्च डालेंगे, आधी चम्मच हल्दी डालेंगे और एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच इसमें अमचूर डालेंगे। साथ ही में हम दरदरा पिसा हुआ सौंफ डाल देते हैं, इससे खुशबू और टेस्ट बहुत ज़्यादा मिर्ची के अंदर बढ़ता है। और अब इसको हम अच्छे से मिला लेंगे और दो से चार मिनट तक भून लेते हैं। गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है। और अब इसका स्वाद का टेस्ट बढ़ाने के लिए हम डालेंगे इसके अंदर एक चम्मच दही। दही को फ्रेश डालने के बाद हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच, यानी छोटा एक चम्मच इसमें मलाई डालेंगे। और मलाई डालने के बाद मिर्ची को अच्छे से भून लेते हैं। और यहाँ पर मिर्ची अच्छे से भुन गई है, यानी मिर्ची की रेसिपी तैयार हो गई है, मिर्ची बनकर तैयार हो गई है। तो ये एक हलवाई जैसी, यानी हलवाई से मैंने सीख के बताया है आपको, बहुत ही अच्छी सी टेस्टी सी मिर्ची बनी है। आप इसको दो रोटी के जगह चार रोटी अच्छे से खाएँगे तो आई होप कि मिर्ची की रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई है। आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, बहुत ही अच्छी मिर्ची बनेगी। आई होप कि आज के सारी टिप और रेसिपी बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है। अगर फ्रेंड्स आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.